नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubah.org www.naysubah.org नई सुभा के इंडिपेंडेंट लिविंग प्रोग्राम के ओडियो लेर्णिंग टुटोरियल्स के साथ मैं हूँ एहसनिक बाल आज हम बनाना सीखेंगे आलू पालक इसके लिए जो अज़्जा हमें दरकार हैं वो ये हैं आलू 1.5 kg पालक 1 kg एक अदद बड़ी प्याज चौप की हुई टिमाटर एक अदद लसन द्रक का पेस्ट 1 टेबल स्पून जीरा 1 टी स्पून कुटिलाल मिर्च 1 टी स्पून नमक 1 टेबल स्पून पिसा गरम मसाला 1 टी स्पून आलू 1 कप हरे मिर्च 2-4 अदद कट लगी हुई तरकीब सबसे पहले आलू को क्यूब्स में काट लें और पालक को अच्छे से धोकर उसकी डंडियां अलग करें और पत्तों की बारी कटिंग कर लें अब एक पतीले में आल गरम करें उसमें जीरा डालें फिर प्यास को पिंक कर लें उसके बार टीमाटर को सौते कर लें साथ ही हरी मिर्चे डालें अब लसन अद्रक का पेस डाल कर भून लें फिर आलू को फ्राय कर लें फिर पालक डालें और पालक को भी फ्राय कर लें अब इसमें नमक, कुटी लाल मिर्च और गरम मसाला शामिल करके आदा कप पानी डालें और अच्छे से मिक्स करके 15 मिनट के लिए दम पर रख दें और जब पानी खुश्क हो जाए तो चूला बन कर दें और चाहें तो भगार लगा कर सर्फ करें मज़ेदार आलू पालक तयार है इंजॉय करें ये थी आज की रेसिपी मिलते हैं ऐसी ही किसी नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए